नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं और कामना करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो को आप लोग एक बार अंतिम तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा, ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत सारे स्वास्थ्य लाभ मिलने वाले हैं। और इस video में दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा bheege chane khane ke fayde। जी हाँ दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि चना हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है और हर एक लोग चना खाते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि चने खाने से क्या-क्या स्वास्थ्य लाभ मिलते हैं, तो आज के इस वीडियो को आप लोग एक बार अंतिम तक ज़रूर सुनिएगा। दोस्तों, भीगे चने खाने से हमारा शरीर स्वस्थ बनता है, बलवान बनता है। सबसे अच्छी बात चने की यह होती है दोस्तों कि यह हमारे शरीर को स्वस्थ भी करता है और ताकत भी देता है। दोस्तों, आप क्या करें, आप 20 ग्राम चना लें, उन्हें साफ कर लें और उन्हें 150 ग्राम पानी में डालकर रात में छोड़ दें। ठीक है दोस्तों, 20 ग्राम चना लें, उन्हें साफ करके आप 125 ग्राम पानी में डालकर उन्हें भिगो दें और सुबह जब वो फूल जाएं अच्छे से तो उसका सेवन करें। भीगे चने को खाने से हमारे शरीर को ताकत मिलती है, शक्ति मिलती है और यह चर्म रोगों में भी, चर्म रोगों को का भी नाश करता है। जो लोग पतले दुबले हैं, जो लोग कमज़ोर हैं, उनको भी भीगे चने का सेवन हर दिन करना चाहिए। दोस्तों, भीगे चने का सेवन करने से खून में वृद्धि होती है। जी हाँ दोस्तों, bheege chane खाने से शरीर में खून की वृद्धि होती है, खून की कमी दूर होती है, फेफड़े मजबूत होते हैं। भीगा चना हमारे दिल को भी ताकत देता है और डायबिटीज़ के मरीजों को भी फ़ायदा पहुंचाता है। दोस्तों, चना हमारे शरीर को ताकत देने के साथ-साथ, हमारे शरीर को बलवान बनाने के साथ-साथ यह हमारे पाचन शक्ति को भी संतुलित करता है और यह हमारे खून को साफ करके हमारी त्वचा में एक निखार लाता है। तो दोस्तों, भीगे चने का सेवन आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और अगर आप बहुत काम करते हैं, मेहनत करते हैं, तो आप लोगों को भीगा चना ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि इससे आप लोगों को काफ़ी एनर्जी मिलेगी। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और, और अगर आप चाहते हो कि इस तरह की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और घंटे के निशान को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि आप लोगों को ऐसी जानकारियाँ मिलती रहे।